आप सबने clash of clans तो बहुत खेली होगी, पर क्या आपने कभी ध्यान दिया कि क्लैश village की लगभग हर scenery में आपको एक केला छिपा हुआ मिलेगा? कभी हवा में तैरता तो कभी किसी भूल भुलैया के पीछे, और पैका की ही मिस्ट्री की तरह कोई नहीं जानता वो क्या है। सुपरसेल का कहना है कि उन्हें बनानास पसंद है इसलिए वो वहाँ है, पर अगर आप एपिक मैजिक scenery को ध्यान से देखो तो आप पाओगे कि क्लैश village के विलेजर्स उस बनाना को पूजते हैं। तो क्या वो बनाना clash of clans के पास से है, और क्या वो village में सच में इतना इंपॉर्टेंट है, या फिर विलेजर्स के बीच में कोई है जिसे ना सिर्फ केले खाना पसंद है बल्कि वो उन केलों को ऐसी अजीब जगह पर छिपाने में इतना एक्सपर्ट है कि विलेजर्स को कभी पता ही नहीं चला कि वो किसी की शरारत है। आप सोच रहे होंगे कि हम तो ऐसे किसी विलेजर को नहीं जानते, तो कहीं आप स्नीकी गॉब्लिन को भूल तो नहीं गए जिसे ना सिर्फ केला खाना पसंद है बल्कि अपनी इनविजिबिलिटी से। ऐसी शरारत तो उसके लिए नॉर्मल है। और जैसा कि हम जानते हैं ज्यादातर सुपर ट्रूप क्लैन कैपिटल से रिलेटेड है, और अगर ऐसा है तो कैपिटल पीक पर उन अंडों के पास वो केला भी शायद स्नीकी गॉब्लिन की ही शरारत है। आपको क्या लगता है कमेंट्स में जरूर बताइएगा।